Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, लेक्चर नंबर 32 में हमने स्टार्ट किया था अबाउट Bonded labour, उसका पार्ट 1 हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ओके, मैंने आपको बताया था कि industrial relations, labour law, social security दोनों के लिए यूजफुल रहेगा। Apart from this UPSC civil services उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा एंड स्टेट सर्विसेज के एग्जाम्स अगर आप दे रहे हैं उसमें भी बेनिफिशियल रहेगा। वीडियो नंबर 1 में या पार्ट नंबर 1 में बेसिकली हमने क्या देखा था, हमने देखा था, अ, जो जो चीज़ें हमने डिस्कस की थी। We discussed about the historical background, historical background discuss किया था। उसके बाद हमने, अ, डेफिनेशन, अ, समझने की कोशिश की थी कि how, a, the Bonded labour और debt bondage का जो कंसेप्ट है उसको कैसे एक्सप्लेन किया जाता है। उसके बाद हमने, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी देखे थे कि इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या प्रोविजंस हैं, आर्टिकल 21 के अंडर सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है, आर्टिकल 23, 24 ये सब भी हमने जो है कंसीडर किया था और डीपीएसपी आर्टिकल 39 भी हमने देखा था। तो ये हम देख चुके हैं। इस लेक्चर में mainly what we are going to do, हमारा, अ, एजेंडा क्या रहेगा। एक तो हम जो बॉन्डेज एक्ट है, ठीक है, एबॉलिशन ऑफ बॉन्डेज एक्ट है 1976 का, उसके प्रोविजंस डिस्कस करेंगे। Apart from this will be discussing the scheme that was made in 2016। Already 1978 में बनाई गई थी ओरिजिनल स्कीम, लेकिन उसको रिवाइज किया गया था 2016 में। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो हम डिस्कस करेंगे। Okay, and in the next part what are the other suggestion, वो basically mainly UPSC civil services या स्टेट सर्विसेज में जहाँ पर आपको आंसर लिखना होता है वहाँ पर आपको हेल्पफुल रहेगा, या फिर इंटरव्यूज वगैरह में आपको हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। एमसीक्यू कोर्सेज आप जानते हैं, कॉम्बो कोर्स, सिंगल कोर्सेज जो भी आप परचेज करना चाहें कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक भी जो वीडियो का है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां से डाउनलोड करेंगे। सपोर्ट के लिए कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स लिख सकते हैं या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, या फिर मेल कर सकते हैं shikshit at the rate Gmail dot com पर। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे bonded labour system abolition act 1976 की। तो ये जो एक्ट है ये एबॉलिशन की बात करता है Bonded labour की। Okay, it freed unilaterally all the bonded labourers from bondage. अब यूनिलेटरली का क्या मतलब हो गया, इस केस में ये, अ, चीज नहीं आएगी कि, अ, उसने मेरा पैसा देना था, he has taken debt from me, ठीक है, तो सरकार अब पहले पैसा मेरा चुकाए उसके बाद ही I will be releasing it. तो सरकार ऐसी कोई कंडीशन लेकर के नहीं जा रही है, कोई रिक्वेस्ट लेकर के नहीं जा रही है कि भैया बॉन्डेड जो लेबर है या जो लेबरर को आपने बंदी बनाया हुआ है इसको आप छोड़ दीजिए, आप जो ये बंधुआ मजदूरी करवा रहे हैं ये मत कराइए प्लीज। तो सरकार प्लीज नहीं बोलेगी, इसीलिए इसको यूनिलेटरली बोला जा रहा है। ठीक है, with simultaneous liquidation of their debt, जो पैसा लिया था वो खत्म, जो पैसा लिया था वो खत्म। फॉर एग्जाम्पल रामू ने पैसा लिया था एक लाख रुपया, जिसके लिए वो Bonded labour प्रोवाइड करा रहा था, तो Bonded labour एक्ट क्या कहता है, ना ही अब Bonded labour रहेगा और साथ के साथ ये जो एक लाख रुपए का कर्जा इसको देना था वो भी खत्म हो जाएगा। ठीक है जी। So the act does away with every obligation of the bonded labourer to repay any bonded debt. जो लेबरर है वो किसी भी तरह की बंदिश में नहीं होगा पैसा वापस करने के। ठीक है, साथ ही साथ ना ही कोई फ्यूचर लाइबिलिटी होगी। ये नहीं है कि हाँ ठीक है भाई दो साल बाद दे देना पैसा, कोई बात नहीं, नहीं, वो लोन को कंप्लीटली खत्म कर दिया गया है। ठीक है जी। और इसलिए इसके लिए कि भाई इसने मुझसे पैसा लिया था और मेरा पैसा नहीं चुकाया, तो जो क्रेडिटर है यानी कि जिसने पैसा दिया था, जो लाला है, वो कोर्ट में भी नहीं जा सकता। ठीक है, वो कोर्ट में भी नहीं जा सकता, कोई प्रोसीडिंग्स या कोई लॉ के अंडर उसका वो जो डेट है वो रिकवर नहीं कर सकता। अब फॉर एग्जाम्पल लाला ने माँ के कंगन रख लिए थे, हिंदी पिक्चरों में दिखाते हैं ना, लाला ने माँ के कंगन रख लिए थे कि जब तू पैसा चुका देगा तब ये कंगन ले जाना। तो अगर कोई ऐसी अटैचमेंट की है लोन के साथ, बंधुआ मजदूरी भी करा रहा है और कंगन भी रखे हुए हैं, तो वो एसेट भी उससे रिकवर किया जाएगा, लाला से वो एसेट भी रिकवर किया जाएगा। Such movable property shall be restored to the bonded labourer, bonded labourer को वो प्रॉपर्टी वापस जो है वो करा दी जाएगी। ओके जी, चलिए उसके बाद district and sub divisional magistrates जो होंगे उनको इंटरेस्ट किया गया है कि वो uh, इस लॉ के जितने प्रोविजंस हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन का ध्यान जो है वो रखें। साथ ही साथ इस लॉ के अंडर एक सेक्शन 13 है, ये सेक्शन आपको याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ रेफरेंस के लिए यहाँ पर डाला गया है। तो इस लॉ के अंडर कहा गया है कि एक विजिलेंस कमेटी बनाई जाएगी। अब इन विजिलेंस कमेटी का काम क्या होगा, बेसिकली ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर और सब डिविजनल लेवल पर जो है कमेटी बनाई जाएगी, और ये कमेटी भी देखेगी कि क्या जो प्रशासन है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो प्रॉपर तरह से इंप्लीमेंटेशन कर रहा है इस कानून के प्रोविजंस की या नहीं। ये जो बॉडी होगी इसमें विभिन्न लोग होंगे, रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे डिफरेंट सेक्शंस ऑफ सोसाइटी से, और ये जो एक विजिलेंस कमेटी होगी इसकी जो लाइफ है वो दो साल की होगी, दो साल बाद नई कमेटी जो है वो कंपोज की जाएगी। ठीक है जी। उसके अलावा ये भी इस एक्ट में लिखा गया that the registers containing the names and address of all freed bonded labourers, तो जितने भी लेबरर्स को सरकार या प्रशासन छुड़ाती है या बचाती है उनके उनके नाम पता सब उसमें रजिस्टर में मेंटेन करने पड़ेंगे, वो क्या काम करते हैं, क्या ऑक्यूपेशन है, क्या इनकम है, क्या उनको सरकार ने बेनिफिट्स प्रोवाइड किए हैं, तो वो सब के सब जो है उन्हें रजिस्टर के अंदर मेंटेन करके रखना होगा। ओके, उसके अलावा एक्ट में लिखा गया है कि अगर कोई Bonded labour प्रैक्टिस करता है सो थ्री इयर्स की जेल और दो हजार रुपए तक का जो जुर्माना है वो हो सकता है। And every offence under the act shall be cognizable and bailable, bail भी मिल सकती है एंड कॉग्निजेबल भी है। ओके, तो ये चीजें कई बार फैक्ट्स में डायरेक्टली स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछी जा सकती हैं आपसे। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटरनेशनल लॉ की। इंटरनेशनल लॉ में हमने कुछ नहीं देखना है, इसमें हमने बहुत ज्यादा दिमाग नहीं चलाना है अपना। मेनली हमने देखना है कि वेरियस कन्वेंशंस जो है, जैसे हमने पिछली वीडियो में एक कन्वेंशन का नाम देखा था forced labour convention, ठीक है। तो वैसी और क्या कन्वेंशंस हैं which are having a direct impact on slavery और debt bondage और Bonded labour. ओके, एंड आप देखोगे कि ये सारी की सारी कन्वेंशंस जो हैं इंडिया इनका पार्ट है। India has sig-, uh, is a signatory to this conventions, India has ratified to these conventions. So India के ऊपर एक इंटरनेशनल प्रेशर भी आ जाता है कि वो अपनी कंट्री के अंदर ऐसे लॉज लेकर के आए, ऐसे रूल्स लेकर के आए जिससे ये जो बॉन्डेड लेबर्स हैं या slavery है उसको कंप्लीटली जो है वो खत्म किया जा सके। ऑलराइट, सो वेरियस कन्वेंशंस फटाफट से देखेंगे। मेनली हमने देखना है कि कौन सी कौन सी कन्वेंशन है, नाम हमने अपने जहन में बिठा लेना है ताकि अगर सवाल आ जाए कि इंडिया इनमें से किसका सिग्नेटरी है या इंडिया ने इनमें से किसको रेटिफाई किया हुआ है तो उसका आंसर अपन इजीली कर सकें। और ब्रॉड थीम देखनी है, बहुत ज़्यादा डिटेल में घुसने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले आ जाती है आपकी convention on the suppression of slave trade and slavery 1926। So basically slave trade को प्रिवेंट और, अ, जो है सप्रेस करने के लिए ये था। Okay, so this convention basically talked about complete abolition of slavery in all its form. Okay, and slavery का एक टाइप जो है वो ये कन्वेंशन क्या कहता है कि forced labour जो है वो भी एक टाइप ऑफ slavery है। Okay, and it should also be ended. जो भी पार्टीज हैं which have signed this particular treaty, they must end this particular, uh, type of slavery also. Okay, चलिए next, supplementary convention on the abolition of slavery. तो एक सप्लीमेंट्री कन्वेंशन दोबारा से साइन किया गया 1956 में। इसमें भी बात की गई कि, अ, जो सप्लीमेंट्री कन्वेंशन है इसने फर्दर क्लैरिफाई किया एंड प्रैक्टिसेस को प्रोहिबिट किया, basically that were related to debt bondage and child servitude. Okay, और इस पर्टिकुलर कन्वेंशन ने debt bondage को किस तरह से डिफाइन किया, जैसे हमने प्रीवियस डेफिनेशंस देखी हैं पार्ट 1 में, सेम डेफिनेशन है। अगर आप देखें द स्टेटस और condition arising from a pledge by a debtor, जहां पर डेटर ने, जहां पर जिसने कर्जा लिया है, जिसने पैसा उधार लिया है, उसने कोलेटरल सिक्योरिटी की जगह अपनी पर्सनल सर्विसेज को as a collateral, as a security for the डेप्ट रखा है। ठीक है, ये हमने पहले भी समझा था। forced labour कन्वेंशन 1930, इसमें भी हमने देखा तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की जो ये forced labour कन्वेंशन है, so it requires the signatories to suppress the use of forced और कंपल्सरी लेबर इन ऑल इट्स फॉर्म। ठीक है, उसके बाद आ जाता है आपका international covenant on civil and political rights 1966। इसमें भी slavery और, अ, स्लेविंग ट्रेड को कंप्लीटली प्रोहिबिट किया गया, सर्विट्यूड, फोर्स्ड, कंपल्सरी लेबर सबको खत्म करने की बातें की गई। ठीक है, अ, और इस पर्टिकुलर कन-, अ, कन्वेंशन में ये भी लिखा गया कि जो, अ, चिल्ड्रन है दे हैव द राइट कि उनको स्टेट प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराए। ठीक है, और उनको, अ, ये जो प्रोटेक्शन है फैमिली, सोसाइटी, स्टेट तीनों को जो है वो प्रोवाइड करानी है। ऑलराइट, उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका international covenant on economic, social and cultural rights, once again 1966। इसमें भी just and favourable conditions of work की बात की गई। ऑलराइट, एंड इसका एक आर्टिकल जो है it also talks about protecting the children and young person from economic and social exploitation. Okay, ये देखो जो ये आर्टिकल वार्टिकल लिखे हुए हैं ना, ये किसी काम के नहीं है अपने लिए प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। जो EPFO वाले बच्चे हैं उनके लिए तो देखो ये कन्वेंशन इंपॉर्टेंट है, याद होनी चाहिए, डायरेक्टली प्री में पूछ सकते हैं कि इंडिया किसका पार्ट है। ओके, एंड जो सिविल वाले बच्चे हैं वो आर्टिकल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये सारी कन्वेंशंस हैं जो आप एक आधी कन्वेंशन को अपने मेंस के आंसर में रेफरेंस यूज कर सकते हो, बाकी प्रीलिम्स के लिए तो जो इंपॉर्टेंट है वो रहेगा ही। ऑलराइट, उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका convention on the rights of the child 1989। So इस कन्वेंशन में क्या लिखा गया है कि state parties recognise the right, तो स्टेट जिन्होंने साइन किया इस कन्वेंशन को उनसे कहा गया है कि उन्हें जो राइट्स हैं वो रिकॉग्नाइज करने होंगे, बच्चों के जो राइट्स हैं to be protected, to be protected from what, to be protected from economic exploitation, ठीक है, इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन से उन, उनको बचाया जाए। ओके, एंड प्रिवेंट किया जाए बच्चों को कि वो हजार्डस इंडस्ट्रीज में काम ना करें जिसका हार्मफुल इफेक्ट हो उनकी हेल्थ पर, उनके मेंटल हेल्थ पर, उनके स्पिरिचुअल हेल्थ पर, उनके मॉरल हेल्थ पर या फिर उनकी सोशल डेवलपमेंट पर। तो ये सारी चीज़ें आपने जो है ध्यान में रखनी है। Okay, alright, now international law के बाद the most important topic in this whole chapter और in this whole concept of debt bondage और Bonded labour is this scheme. ठीक है, ये स्कीम बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। And the scheme is called the central sector scheme for rehabilitation of bonded labour 2016। Okay, तो एवोल्यूशन की अगर हम बात करें ये स्कीम, जैसे कि मैंने आपको बताया 1978 में इस स्कीम को लेकर के आया गया था originally as a centrally sponsored plan scheme. Okay, so originally इस स्कीम के अंदर बेसिकली क्या था, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड था, तो कुछ जो असिस्टेंस थी वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करती थी और कुछ असिस्टेंस जो है स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करती थी। ओके, तो फोर थाउजेंड रुपीज प्रोवाइड किए जाते थे बॉन्डेड लेबरर्स को, जिनको हेल्प किया जाता था to you know get out of this debt bondage. Alright, okay, so चार हजार में फिफ्टी परसेंट जो है शेयर सेंट्रल गवर्नमेंट का रहता था एंड फिफ्टी परसेंट शेयर जो है स्टेट गवर्नमेंट का रहता था। पर 2016 की जो रिवाइज स्कीम है उसको, उसमें थोड़ा चेंज है। पहले सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम था, now it became central sector scheme. Now the basic difference between central sponsored scheme and central sector scheme is that central sponsored scheme में स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भी कुछ ना कुछ फंड जो है वो प्रोवाइड करती है, शेयरिंग बेसिस पे रहता है।
लेकिन जो आपका सेंट्रल सेक्टर स्कीम है उसके केस में क्या होगा, सारे का सारा जो खर्च है, सारे का सारा जो पैसा है, सारे की सारी जो असिस्टेंस है वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। ऑलराइट, सो सेवनटीन्थ मई 2016 को this came into effect. So ये जो पर्टिकुलर स्कीम है ये हर बॉन्डेड लेबरर को, अ, जो है कवर करेगी, including the child bonded labourer, okay, और पूरा का पूरा कंट्री इसके अंदर कवर होता है। स्टेट गवर्नमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया, स्टेट गवर्नमेंट को अब मैचिंग कंट्रीब्यूशन देने की जरूरत नहीं है। 1978 में जो स्कीम आया था उसमें 50 रेशियो 50 था, स्टेट भी आधा दे रहा था, सेंटर भी आधा दे रहा था, पर अब ये वाली चीज़ खत्म हो गई है। जो ये फंड होगा, इसके अंदर जो फंड इस्टेब्लिश किया जाएगा that will be release by the ministry of labour and employment. Ministry of labour and employment जो है वो पैसा रिलीज करेंगे, और पैसा किसको रिलीज किया जाएगा, it will be directly release to the district national child labour project society, okay. और फिर ये डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटी जो है ये फर्दर फंड्स को रिलीज करेगी इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज को, जो भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में इंप्लीमेंटिंग एजेंसी होती है उनको पैसा देगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि पहले स्टेट के पास जाएगा, राज्य सरकार के पास जाएगा, फिर ये district national child labour project के पास जाएगा, नहीं, सीधा जो पैसा है वो district national child labour project के पास जाएगा, ताकि लीकेजेस ना हो जाए, लीकेजेस को कम से कम रखा जाए, ठीक है। अब इस स्कीम में जो प्रोविजंस हैं वो देखें ध्यान से तो, तो सबसे पहले तो हर डिस्ट्रिक्ट को 4.50 लाख रुपीस प्रोवाइड किए जाएंगे। ये साढ़े चार लाख रुपया जो है ये सर्वे करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है, कि, अ, एक डिस्ट्रिक्ट में अगर सर्वे करना है कि कहाँ पर बॉन्डेड लेबर प्रैक्टिसेस हो रही हैं या इस तरह की प्रैक्टिसेस कहाँ पर हैं, तो पूरा सर्वे करना पड़ेगा ना, तभी अपने को आइडिया लगेगा कि, अ, ऐसा कुछ हो भी रहा है या नहीं अपनी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। तो ये सर्वे करने के लिए साढ़े चार लाख रुपया हर डिस्ट्रिक्ट को दिया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं रिहेबिलिटेशन पैकेज की, कि रिहेबिलिटेशन में क्या देंगे। तो सबसे पहले तो जो भी अडल्ट मेल बेनिफिशियरी है, जो भी अडल्ट यानी कि 18 साल से ऊपर के व्यक्ति को जो है सरकार ने रिकॉग्नाइज किया that this person is you know doing forced labour या बेगार जो है या फिर बॉन्डेड लेबर दे रहा है, तो उस केस में उस अडल्ट बेनिफिशियरी को 1 लाख रुपया दिया जाएगा। अब ये बेनिफिशियरी के ऊपर होगा कि वो उस 1 लाख रुपए को कैश में रिसीव करना चाहता है या फिर अपनी एक एन्युटी स्कीम में डिपॉजिट कराना चाहता है, वो उसके ऊपर होगा, ठीक है। ये तो हो गए अडल्ट मेल बेनिफिशियरी। उसके बाद आ जाते हैं कुछ स्पेशल कैटेगरी बेनिफिशियरी। अब स्पेशल कैटेगरी बेनिफिशियरी में कौन आ गए? बच्चे, इंक्लूडिंग ऑर्फन्स जो अनाथ बच्चे हैं, ठीक है, या वो बच्चे who have been rescued from organised and forced begging rings, ठीक है, गरीब बच्चों से जो जबरदस्ती भीख मंगवाते हैं। एक मूवी आई थी, बॉलीवुड मूवी थी traffic signal, okay, traffic signal movie was directed by Madhur Bhandarkar, ठीक है। तो इस मूवी में दिखाया कि कैसे जो ट्रैफिक सिग्नल्स पर है ऑर्गेनाइज्ड रैकेट्स चलते हैं जो बच्चों को फोर्स करते हैं भीख मांगने के लिए, बेगिंग करने के लिए, ठीक है। तो ऐसे बच्चे जो ऑर्फन्स हैं, जो जिनको इस तरह के क्राइम्स में से रिकॉग्नाइज किया गया है, और other forms of forced child labour जहां पर फोर्स्ड चाइल्ड लेबर प्रैक्टिस की जा रही है, एंड वुमेन, औरतें भी इसके अंदर आ जाएंगी। सो, इस केस में जो अमाउंट ऑफ रिहेबिलिटेशन होगा वो बढ़कर के 2 लाख रुपए हो जाएगा। तो एडल्ट बेनिफिशियरीज के लिए 1 लाख रुपए है, पर बच्चों के लिए और औरतों के लिए it will be 2 lakh rupees. अब इसके अंदर सरकार क्या कहती है कि इस 2 लाख रुपए में से 1,25,000 रुपया जो है वो एन्युटी स्कीम में डिपॉजिट किया जाएगा और बाकी का पैसा जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफर कर दिया जाएगा बेनिफिशियरी के अकाउंट में। ठीक है, 1,25,000 को क्या किया जाएगा, एन्युटी स्कीम में डिपॉजिट, और 75,000 उसको मिल जाएगा इन हिज और हर अकाउंट। ठीक है, उसके बाद थर्ड सिचुएशन आती है, थर्ड सिचुएशन आती है where there is extreme case of deprivation और मार्जिनलाइजेशन। ठीक है, जैसे transgenders if they are involve in forced labour, या फिर वुमेन और चिल्ड्रन जिनको सरकार ने या जिनको एडमिनिस्ट्रेशन ने डिस्कवर किया है या रिकवर किया है from very dangerous situations like sexual exploitation, brothels में से, मसाज पार्लर में से, प्लेसमेंट एजेंसीज में से, ट्रैफिकिंग में जो इन्वॉल्व थे, अगर ऐसे केसेस हैं या जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है, तो उस केस में रिहेबिलिटेशन असिस्टेंस जो है वो बढ़कर के कितनी हो जाएगी, 3 लाख रुपए। ठीक है, तो एडल्ट के केस में थी 1 लाख रुपए, ठीक है, चाइल्ड एंड वुमेन के केस में हो गई कितनी, 2 लाख रुपए, और एक्सट्रीम सिचुएशन जैसे कि brothels, massage parlours, sexual exploitation, इन सब चीजों में कितना हो गया, 3 लाख रुपए। ठीक है, अब ये 3 लाख रुपए में क्या रहेगा प्रोसेस, 2 लाख रुपए जो है वो एन्युटी स्कीम में डिपॉजिट किए जाएंगे और 1 लाख रुपए डायरेक्टली जो है वो बेनिफिशियरी को ट्रांसफर कर दिए जाएंगे through the electronic clearance. Okay, ध्यान रखना है इन सारे पॉइंट्स का, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। ऑलराइट जी, उसके बाद अब ये जो सारे बेनिफिट्स हैं, जो रिहेबिलिटेशन पैकेज है, ठीक है, ये तो एडिशनल है। इसके अलावा और भी चीजें जो हैं, और भी बेनिफिट्स जो हैं जो ओरिजिनल स्कीम में थे वो भी प्रोवाइड किए जाएंगे। जैसे हाउस साइट या एग्रीकल्चर लैंड उनको एलोकेट किया जाएगा, अलॉट किया जाएगा। लैंड डेवलपमेंट, अगर उनके पास पहले से ज़मीन है, लैंड डेवलपमेंट पे काम किया जाएगा। लो कॉस्ट ड्वेलिंग यूनिट्स, सस्ते घर बनाने में उनको मदद करेंगे। Animal husbandry, dairy, poultry, piggery, ताकि वो सेल्फ सफिशिएंट बन सकें। Wage employment, enforcement of minimum wages it extra, collection and processing of minor forest products, supply of essential commodities, PDS में उनको एनरोल करेंगे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, और बच्चों को शिक्षा भी प्रोवाइड जो है वो की जाएगी। ओके, ऑलराइट, उसके अलावा कुछ और प्रोविजंस देखते हैं। अब इस स्कीम में जो रिहेबिलिटेशन असिस्टेंस है उसको लिंक किया गया है कन्विक्शन ऑफ द अक्यूज्ड से, यानी कि जो हमने देखा 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए या 3 लाख रुपए, तो ये जो कंप्लीट अमाउंट है ये रिलीज किया जाएगा वंस द एक्यूज्ड, जो क्रेडिटर था, ठीक है, जिसने फोर्स किया to be in bonded labour, उसकी जब कन्विक्शन हो जाएगी तब जो है रिहेबिलिटेशन पैकेज रिलीज किया जाएगा। ओके, लेकिन अब कुछ सिचुएशंस आती हैं हमारे पास, अगर ट्रायल कंडक्ट कंक्लूड नहीं हुआ है, अभी जो है कार्रवाई चल रही है, फाइनल रिजल्ट नहीं सुनाया गया, कन्विक्शन अभी नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसको ऐसा लगता है, उनके पास प्रॉपर प्रूफ है कि the wrong has been done, accused के खिलाफ भी सबूत हैं, ओके, बट अभी फाइनल प्रोसीडिंग कंक्लूड नहीं हुई है। तो उस केस में जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो कह सकता है कि आप कैश असिस्टेंस इनको देना शुरू करें, ठीक है। कंप्लीट अमाउंट नहीं दिया जाएगा, पर इमीडिएट रिहेबिलिटेशन के लिए कुछ पैसा जो है वो रिलीज किया जा सकता है, ओके। लेकिन फाइनल जो पैसा होगा, जो टोटल अमाउंट होगा, वो कन्विक्शन के बाद ही उसको रिलीज किया जाएगा, Okay. Next point, next point में ये बोला गया कि जब कार्रवाई चल रही है, फॉर एग्जांपल किसी ने मुकदमा कर दिया किसी के ऊपर कि भैया इसने मुझे फोर्स किया है काम करने के लिए, अब कार्रवाई हुई और कार्रवाई के बाद जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हैं, तो मजिस्ट्रेट साहब को लगता है कि यार यहाँ पर Bonded labour वाली चीज़ नहीं हुई है, ठीक है, debt bondage वाली चीज़ नहीं हुई है, कंडीशन ऑफ बॉन्डेज नहीं था। लेकिन उनको साथ ही ये भी लगता है कि जो विक्टिम है he requires some socio economic assistance, तो उस केस में जो डीएम है या जो एसडीएम है वो कह सकते हैं कि ठीक है हम आपको असिस्टेंस देंगे, but not under this particular scheme और दिस पर्टिकुलर एक्ट, बट कोई और जो स्कीम चल रही होगी उस समय में उसके अंडर जो है उनको हेल्प की जाएगी। ऑलराइट, उसके अलावा अगर डीएम को ऐसा लगता है कि इमीडिएट असिस्टेंस प्रोवाइड करनी ज़रूरी है, जिसको रेस्क्यू किया है Bonded labour से, अगर ऐसे व्यक्ति को इमीडिएट असिस्टेंस चाहिए, फॉर एग्जांपल उसके पास खाना नहीं है, उसके पास रहने का ठिकाना नहीं है, मेडिकल असिस्टेंस नहीं है, लीगल एड नहीं है, ठीक है, उस केस में जो है इमीडिएट असिस्टेंस भी उसको प्रोवाइड की जा सकती है। Okay, and this immediate assistance will be provided under any other law और स्कीम फोर्थविथ, ठीक है, किसी और स्कीम या किसी और लॉ के अंडर भी उसको असिस्टेंस जो है वो दी जा सकती है। उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट्स के ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिक्स की गई हैं या जो यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन हैं उनके ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की गई है। तो स्टेट गवर्नमेंट को या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को बोला गया है कि आप प्रॉपर एक सेफ और सिक्योर एनवायरनमेंट प्रोवाइड करेंगे कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, जो भी चाइल्ड बॉन्डेड लेबरर्स हैं जिनको आपने रेस्क्यू किया है, ठीक है, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के साथ प्रॉपर कोऑर्डिनेशन करके, चाहे वो हेल्थ डिपार्टमेंट है, चाहे वो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, चाहे वो रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट है, इन सारे डिपार्टमेंट्स के साथ आप कोऑर्डिनेट करेंगे और फैसिलिटेट करेंगे कि ये जो बच्चे हैं जिनको आपने बचाया है, they get proper education, they get proper social counselling, okay, and proper skill development के ऊपर इनके काम किया जाए। उसके बाद अगर कोई फीमेल Bonded लेबरर्स हैं जिनको आपने फ्री किया है, तो उनकी स्पेशल नीड्स का भी ध्यान जो है वो गवर्नमेंट को रखना है, स्टेट या यूटी गवर्नमेंट को रखना है। फाइनेंशियल असिस्टेंस अगर उनको प्रोवाइड करनी है for for example for their marriage, ठीक है, तो वो भी जो है स्टेट गवर्नमेंट को एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना है। उसके अलावा डिसेबल्ड पर्सन्स की अगर स्पेशल नीड्स हैं उसका भी स्टेट गवर्नमेंट को ध्यान रखना है। और जो बाकी के जो एडल्ट लेबरर्स हैं who are not come under the above three categories, उनके लिए भी स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग का जो है इंतजाम स्टेट गवर्नमेंट या यूटी गवर्नमेंट को करना है।
उसके अलावा एक Bonded labour rehabilitation fund भी जो है वो बनाया जाएगा इस स्कीम के अंडर, और ये फंड हर डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट्स बनाएंगी, हर डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा। और ये जो फंड है इसका परमानेंट कॉर्पस यानी कि इसका परमानेंट जो अमाउंट होगा वो एटलीस्ट 10 लाख रुपए होना चाहिए, और ये फंड डिस्पोजल पे होगा डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के। ओके, एंड रिन्यू करते रहना है इस पर्टिकुलर फंड को। बेसिकली इस फंड को यूज किस लिए करना है, इमीडिएट रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करने के लिए, इमीडिएट हेल्प प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। अगर एक्सट्रीम सिचुएशन में है कोई बॉन्डेड लेबरर जिसको आपने रेस्क्यू किया है तो उसको इमीडिएट हेल्प प्रोवाइड करने के लिए इस फंड का आप इस्तेमाल करेंगे। ओके, एंड ये फंड को आप रिन्यू कैसे करोगे, इस फंड में जो भी आप पेनल्टी लगा रहे हो, हमने देखा ना कि पेनल्टी का भी अमाउंट है एक्ट के अंडर या स्कीम के अंडर या किसी और स्टेट लॉ के अंडर, अगर आप पेनल्टी लगा रहे हो किसी के ऊपर फॉर प्रैक्टिसिंग Bonded labour, labour और because of he was involve into that particular thing, तो उस केस में जितना भी आप पेनल्टी का पैसा, अ, इकट्ठा कर रहे हो वो भी इस फंड के अंदर जाएगा, ठीक है। Immediate assistance of at least 5000 जो है वो आप प्रोवाइड करेंगे to the rescued person from this particular fund. और अगर डीएम को लगता है कि नहीं 5000 रुपए से नहीं होगा, इसको ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, तो 5000 रुपए भी आप दे सकते हो। ओके, बट मैक्सिमम अमाउंट उतना ही रहेगा जितना स्कीम के अंडर देना है, 1 लाख, 2 लाख और 3 लाख, ठीक है ना। Any such advance amount shall be deducted. अगर फॉर एग्जांपल आपने 10,000 रुपया दे दिया या 5,000 रुपया ही दे दिया और मिलना था उसको स्कीम के तहत रिहेबिलिटेशन पैकेज 1 लाख रुपए, तो जब आप फाइनल क्लियर करोगे तो उसको आप 1 लाख नहीं दोगे, 95,000 दोगे, तो वो एडजस्ट आपने करना है इसके अंदर, ठीक है। ये छोटे-छोटे पॉइंट ना कई बार यूपीएससी आजकल बहुत इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है, तो इसीलिए यहाँ पर कवर करने अपने लिए जरूरी हो जाते हैं, ठीक है जी। चलिए, तो यहाँ पर हमारा सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो है वो कवर हो जाता है। अब अगर सेंट्रल सेक्टर स्कीम में से कोई क्वेश्चन आ गया ना, अनटिल एंड अनलेस सरकार इसमें कोई चेंज ले आए तो वो करंट अफेयर का पार्ट आपका बन जाएगा। अगर नहीं होता ऐसा तो आपका यहाँ से क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट वीडियो मेनली थ्योरेटिकल होगा, उसमें हम देखेंगे कि क्या, अ, सजेशंस हैं वो कवर करेंगे, उसके बाद ही हमारा टॉपिक जो है वो खत्म हो जाएगा। ओके, चलिए, सो आई होप आप लोगों को मज़ा आया होगा। देखिए ज़रूरी बहुत ज़्यादा है कि आप चैनल को शेयर करें, ठीक है, और ज़्यादा लोगों को इसके ऊपर जोड़ें, एनर्जीज हाई हो जाएंगी और ज़्यादा, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.